तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो। अगर इसमें तुम देखोगे तो maximum error in the measurement of mass and density, maximum error in the length. तो अगर तुम देखोगे mass और density में दिया हुआ है तो लेंथ में कितना मेजरमेंट आएगा। देखो mass is equal to होता है वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाई density, ठीक है। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे तो मैक्सिमम एरर इन लेंथ, तो लेंथ में अगर मुझे निकालना है तो वॉल्यूम को हम्म अगर कोई वॉल्यूम है तो वॉल्यूम को मैं लिख सकता हूँ लेंथ की पावर क्यू और यहाँ से रो और ये वाली। तो यहाँ से तुम देखोगे mass upon density that is L की पावर क्यू, एल क्या है लेंथ है, ठीक है ना। वॉल्यूम, अरे भाई वॉल्यूम है, क्यूबाइड का वॉल्यूम है, तो वॉल्यूम को लेंथ ब्रेड्थ और हाइट लिखोगे ना तो डायमेंशनली एल क्यू लिखोगे। तो अब यहाँ से मैं एरर निकालना परसेंटेज एरर, तो परसेंटेज एरर का कॉन्सेप्ट लगा देता हूँ, three delta L upon L और मल्टीप्लाई करूँ हंड्रेड परसेंट से, तो delta M upon M multiply करूँ हंड्रेड परसेंट से plus delta rho upon rho multiply करूँ हंड्रेड परसेंट से। अब सबकी वैल्यू रख दो तो हमें पर three delta L upon L multiplied by hundred रखूँ तो ये इधर जाएगा, हो जाएगा वन बाई थ्री। और परसेंटेज एरर इन mass दिया हुआ, परसेंटेज एरर इन mass तीन परसेंट है, ठीक है ना, और प्लस density में कितना परसेंट है नाइन परसेंट है, ठीक है। तो यह जाएगा one by three that is twelve percent, ठीक है ना। ट्वेल्व परसेंट मतलब ये फाइनली कैलकुलेशन के बाद फोर परसेंट बन जाता है, that is C option सही है, बी और डी बिल्कुल गलत है, ठीक है ना। Thank you, bye bye, take care.